दोस्तों, अगर आप अपने फ़ोन में WhatsApp यूज़ करते हैं तो आप स्टेटस ज़रूर लगाते होंगे और आप स्टेटस लगाते हैं तो आपको बहुत से लोगों के स्टेटस पसंद भी आते होंगे और आप सोचते होंगे उन स्टेटस को आप कैसे डाउनलोड करें। तो दोस्तों, मैं आज आपके लिए सिंपल एप्लीकेशन लेके आ गया हूं, जिस एप्लीकेशन को आप यूज करेंगे तो आप जिसका भी स्टेटस डाउनलोड करना चाहें आप सिंपल तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे वो इमेज हो, चाहे वो वीडियो हो, चाहे वो ऑडियो हो। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखेगा, बिल्कुल भी इसके मत कीजिएगा, आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो सकती है ये वीडियो। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी बातचीत के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि हम हर रोज आपके लिए कोई ना कोई एक ऐसी ट्रिक लेके आते हैं जिसमें हम आपको बताते हैं कि आप किस तरीके से अपने WhatsApp को यूज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अभी आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, स्क्रीन पर एक एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन का नाम है स्टेटस सेवर। तो आपको सिंपली इसे ओपन कर लेना है। तो दोस्तों, इस एप्लीकेशन का लिंक नीचे मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों, आपको यहाँ पर परमिशन देनी होगी, तो यहाँ पर आपको ग्रांटेड पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको मीडिया फाइल अलाउड कर देनी है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों, अभी आप यहाँ पर देख रहे होंगे ना तो मेरा यहाँ पर कोई भी स्टेटस का ऑप्शन है, मैंने अभी तक कोई भी स्टेटस नहीं देखा है, और ना ही मेरा यहाँ पर कोई भी वीडियो का ऑप्शन है कि ना मैंने किसी की वीडियो देखी है। तो अब मैं आपको बता देता हूं आपको करना क्या होगा। आपको सिंपल तरीके से अपना WhatsApp ओपन करना होगा। तो मैं दोस्तों अपना WhatsApp ओपन कर लेता हूं। जैसे मैं यहां से अपना WhatsApp ओपन करता हूं, मैं किसी की भी, मान लीजिए मुझे ये फर्स्ट फ्लोर की देखनी है तो मैं यहां पर देखता हूं ये अब्दुल कलाम जी की है एक फोटो, और यहां पर बहुत सारी फोटोज हैं, वीडियोज हैं। मैं ये सारी टैप कर लेता हूं। जैसे मैं यहां से टैप करता हूं तो यहां से मुझे, मेरा एक दोस्त है उसकी बहुत सारी वीडियोस हैं, मैं सारी वीडियोस को टैप कर लेता हूं। सिर्फ आपको टैप करते रहना है। जैसे ही आप यहां पर टैप कर लेंगे तो आपकी सारी फाइल सेव हो जाएंगी। तो अब मैं यहां से आपको बैक करके दिखा देता हूं। जैसे ही मैं अपने WhatsApp से बैक जाता हूं तो मैं दोबारा से अपने स्टेटस सेवर पर क्लिक करता हूं। जैसे ही मैं यहां से क्लिक करता हूं तो मुझे इमेज पर क्लिक करना होगा, और इमेज पर क्लिक करते ही आप देखेंगे मेरे सामने जो भी मैंने इमेज चेक की थी वो आ चुकी है यहां पर। तो दोस्तों, आप बहुत ही आसानी के साथ किसी की भी इमेज सेव कर सकते हैं जो भी WhatsApp पर स्टेटस पर लगी हुई है। अब मैं आपको वीडियो भी दिखा देता हूं। तो वीडियो पर जैसे ही मैं रिफ्रेश करता हूं तो आप देखेंगे मेरा दोस्त जो था उसकी यहां पर फोटो आ चुकी है वीडियो की, जो मैंने वीडियो क्लिक की थी वो वीडियो सेव हो चुकी है। तो दोस्तों, आप सिंपल तरीके से किसी की भी फोटो वीडियोस को अपने फोन में बहुत ही आसानी के साथ सेव कर सकते हैं अगर आपको अच्छे लगते हैं तो। तो दोस्तों, यही थी पूरी जानकारी इस एप्लीकेशन के बारे में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा जिससे कि नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।